Hello my dear students and welcome to Mrs. Sangeetha Partil's YouTube channel. Today we will study about past perfect tense. Past perfect tense, एक ऐसा tense होता है, जिसमें हम ऐसे कारियों के बारे में बात करते हैं, जो भूत काल में पूर्ण हो चुके होते हैं. So let's see the identity of this tense. अब चुकी एक आरियों भूत काल में पूर्ण हो चुके होते हैं, इसलिए इनमें इस तरीके के शब्द हमें देखने के लिए मिलेंगे, चुका था, चुकी थी, चुके थे, या कई बार ऐसे साउंड भी मिलते हैं, जैसे आ था, ई थी, ए थे. For example, चपरासी गंटी बजा चुका था, दप्यून हैड रंग दबल, इसमें चुका था, आया है, टीना एक आम नहीं खा चुकी थी, टीना हैड नॉट इटन अ मैंगो, ये एक नेगेटिव सेंटेंस, क्या लड़के विद्ध्याले जा चुके थे, हैड दबॉइस गॉन त शकूल ये एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इस तरीके से इन में चुका था, चुकी थी, चुके थे, ये सब शब्दों हमें देखने के लिए मिलेंगे, तो इन शब्दों से हम पहचान सकते हैं, कि ये पास्ट पर्फेक्ट टेंस के एक्जामपल है, नो इस दिजामप अट 5 पि-म इन दे इवनिंग, ओल दे ओफिसे हैड ग्लोजड, तो शाम के पाच बजे सभी ओफिस बंद हो चुके थे, तो ये काम पूर्ण हो चुका है, और ये बूद काल में हुआ है, तो इसे बताने के लिए हम पास पर्फेक्ट टेंस का यूज़ करें, इस तेंस को ह हैड प्लस वी-3 प्लस ऑबजेक्ट, तो सबजेक्ट और ऑबजेक्ट ये तो किसी भी सेंटेंस में रहता ही है, इस टेंस की पहचान है कि इसमें हैड लगा रहेगा और वर्प का थर्ट फॉर्म इसमें यूज़ होता है, नो लेट सी सम एक्जमपल्स, वी हैड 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 और जब हम इसे पास परफेक्ट ट्रांसलेट करेंगे तो यहाँ पर आएगा हैड प्लस वी-3 हो जाएगा इसका गॉन, डेविड हैड गिवन अ बुक टु मी, डेविड मुझे एक कुस्तक दे चुका था, तो यहाँ पर हैड प्लस गिब का वी-3 हो जाएगा गिवन, रा तो इस तरीके से कोई भी सेंटेंस अगर दिया है, तो हम उसे बहुत आसानी से, पास्ट पर्फेक्ट टैंस में चेंज करेंगे। अगर बनाना है तो यह auxiliary verb जो head है इसके बाद यहां पर लगा देंगे not तो sentence हमारा negative में change हो जाएगा राकेश had not gone to school, राकेश school नहीं जा चुका था, यहाँ head के बाद not लगेगा और फिर वीत्री यहाँ head के बाद not लगेगा और फिर वर्प का third form बाद तो इस तरीके से यह सभी negative sentence है इस इंट्रोगेटिव sentence या प्रश्न माचक वाद, इस sentence में question word present रहेगा यह question word wh word हो सकता है wh word means w या h से start होने वाले और auxiliary verb से भी start हो सकते हैं और ऐसे sentence के last में question mark लगा रहेगा how what are the examples of wh words for example who, Aug, who, which, where, where, when, what, why, whom, whom, who, who, how, how, how many, how, how many, how which, how. तो यह सभी WH word है, जो interrogative sentence में use हो सकते हैं, और जो auxiliary verb इसमें use होगी, वो है, तो interrogative sentence में head auxiliary use होगी, और इन में से कोई भी WH word भी इसमें use हो सकते हैं, तो let's see the structure, question बनाने के लिए, जो auxiliary verb है, वो शुरू में आ जाएगी, तो head starting में रहेगा, फिर subject, फिर verb का third form, और फिर object, और इस उसमें WH word लगा हुआ है, तो यह WH word यहां starting में रहेगा, इसके बाद यह auxiliary आएगी, head, फिर subject, प्लस V3, प्लस object, और last में question mark, अगर auxiliary verb से start हो रहा है, तो head से चालू होगा, और अगर उसमें WH word भी लगा हुआ है, तो WH word प्लस head से हमारा sentence start होगा, और last में उसमें question mark लग फिर subject, फिर वर्प का third form और यह object, और last में इसमें question mark, had राकेश gone to school, क्या राकेश स्कूल जा चुका था, तो head शुरू में subject, फिर यह वर्प का third form gone और यह बाकी object, और last में question mark लगाना है, question mark अगर नहीं रहेगा, तो हमारा sentence interrogative नहीं रहेगा, had David given a book to me, क्या David मुझे एक subject है David, फिर यह वर्प का third form और a book to me, यह सब हो जाएगा object, then head राधा, eaten a mango, क्या राधा एक काम खा चुकी थी, so head शुरू में फिर यह subject, फिर वर्प का third form और यह object, and then question mark, had I bought a toy, क्या मैं एक खिलोना खरीच चुका था, तो इसमें भी head शुरू में आ जाएगा, फिर subject, फिर word का third form, फिर object, और फिर question mark, इस तरीके से अगर हमें question बनाना है, तो जो auxiliary word head है, उसे हम चुरू में लाएंगे, उसके बाद subject लगाएंगे, फिर word का third form, फिर object, और फिर last में question mark, and fourth type is, interrogative and negative sentence, इसमें interrogative और negative, दोने type के sentence रहेंगे, means, दोनों को combine कर दिया जाता है, तो इसमें question word भी रहेगा, जो wh word या auxiliary work हो सकती है, और चुकि यह नकारत्मक भी है, तो इसमें not भी present रहेगा, means, question और negative दोनों को मिला के बनता है, interrogative and negative sentence, now let's see the structure, इसका structure interrogative sentence के जैसे ही रहेगा, पर अलग से उसमें not लग जाएगा, तो head plus subject, अग यहां पर लग जाएगा not, फिर word का third form, object or question mark, यह सेम ही रहेगा, और अगर उसमें डब्लू एच वर्ट भी दिया हुआ है, तो डब्लू एच वर्ट प्लस head, यह starting में लगेगा, फिर subject, उसके बाद लगाएगे not, फिर v3, प्लस object, प्लस question mark, तो pattern सेम ही रहेगा, लेकिन subject के बाद इसमे not लग जाएगा, तो हमारा sentence, interrogative negative में change हो जाएगा, now let's see some examples, had we not help the poor, क्या हम गईबों की मदद नहीं कर चुके थे, the head शुरू में, we के बाद not, फिर वर्ट का third form, और फिर object, had Rakesh not gone to school, क्या Rakesh school नहीं जा चुका था, the head शुरू में, और subject के बाद not, फिर वर्ट का third form, फिर object, और फिर question mark, had David not given a book to me, क क्या David मुझे एक बुस्तक नहीं दे चुका था, तो इसमें भी same pattern है, had शुरू में, subject के बाद not, फिर वर्ट का third form, फिर object, और फिर question mark, had Rada not eaten a mango, क्या Rada एक आम नहीं खा चुकी थी, इसमें had शुरू में, Rada subject है, इसके बादा जाएगा not, eat का वीतरी हो जाएगा eaten, फिर ये a mango object, और last में लग जाएगा question mark, had I not bought a toy, क्या मैं एक खिलोना नहीं खरीच चुका था, तो ये had auxiliary शुरू में आएगी, फिर subject, फिर not, फिर buy का हो जाएगा, bought third form, a toy object, और फिर question mark, तो ये interrogative sentence में अगर not लगा हुआ रहता है, तो इसे interrogating negative sentence का है, now let's see the summary of this, affirmative sentence अगर दिया है, तो mukesh had purchased a car, mukesh एक car खरीच चुका था, तो इसमें had plus v3 आएगा, और not इसमें present नहीं रहे, अब इसी sentence को अगर negative बनाना है, तो ये जो auxiliary verb है had, इसके बाद लगा देंगे not, तो mukesh had not purchased a car, mukesh एक car नहीं खरीच चुका था, तो ये हमारा sentence जो है, वो negative में जेंज हो जाएगा, अ इसका अगर question बनाना है, तो ये जो head है, इसे शुरू में ला लेंगे, तो head, mukesh और बाकी as it is रहेगा, purchase a car और इसके last में question mark लगाएंगे, तो हमारा positive वाला sentence interrogative में change हो जाए, अब ये जो negative sentence है, इसका अगर question बनाना है, तो इसमें भी head को यहाँ शुरू में ला लेंगे, औ और बाकी as it is लिखे, इसमें question mark लगाएंगे, तो head शुरू में आगे, mukesh, subject वैसका वैसी रहेगा, बाकी not purchased a car और फिर question mark, तो ये जो हमारा negative sentence था, ये हो जाएगा, interrogative sentence, तो उसमें question भी रहेगा, not भी रहेगा, means interrogative negative, next is, why had mukesh purchased a car, अब ये भी एक interrogative sentence है, लेकिन इसमें auxiliary verb क प्ला से auxiliary head शुरू में आएगा, फिर subject, फिर word का third form, फिर object और फिर question mark, next, why had mukesh not purchased a car, अब ये जो sentence दिया हुआ है, जिसमें wh word लगा हुआ, इसी का अगर negative बनाना है, तो ये subject mukesh के बाद यहां पर लगा देंगे, not, तो हमारा sentence हो जाएगा, interrogative and negative sentence, जिसमें wh word भी लगा हुआ तो इस तरीके से past perfect tense का कोई भी sentence अगर दिया है, तो हम उसे negative में change कर सकते हैं, interrogative में change कर सकते हैं, interrogative negative में change कर सकते हैं, now let's practice some MCQs of this tense, choose the correct form of past perfect tense, तो जो भी options दिये हैं, उसमें से past perfect tense का correct option चूज़ करना है, so question number one, fish is blank in water, options are had swum, have swum, had swim and had swam, तो यहां हमें past perfect tense भरना है, तो past perfect tense का formula रहता है, head plus v3, तो यहां से ले लेंगे head, और swim का v3 होता है, swarm, so your answer will be, had swum, fishes had swum in water, then question number two, निशान्त blank not blank a car, इसमें not लगा हुआ, it means a negative sentence है, तो head लेंगे plus work का third form लेंगे, so head तो इसमें आए गई, और drive driver driven में से third form होता है, driven, so your answer will be, nishant had not driven a car, then question number third, blank I not blank my hand, इसमें not भी लगा हुआ है, और question mark भी लगा है, it means यह interrogative negative sentence है, so starting में आ जाएगा head, और फिर work का third form लेंगे, तो वो हो जाएगा, so head and washed, so had I not washed my hand, then question number four, blank my brother, not blank in the garden, question mark लगा हुआ, it means interrogative sentence है, तो auxiliary work starting में आएगी, और वो है head, उसके बाद work पर third form लेंगे, तो dig, dug, dug, third form होती है, dug, so had and dug, so had my brother, not dug in the garden, then question number five, it had blank yesterday, अब यहां पे options दिये हैं, rain, rains, raining and rain, अब हमें past perfect भरना है, तो had plus v3 भरेंगे, तो rain का third form होता है rain, so your answer will be rain, it had rain yesterday, then question number six, I blank to church yesterday, अभी में not लगा हुआ, it means a negative sentence है, तो auxiliary verb had लेंगे, उसके साथ not लेंगे, और फिर verb पर third form लेंगे, तो go का third form होता है gone, so your answer will be had not gone, I had not gone to church yesterday, then question number seven, blank the teacher, blank you, question mark इसमें लगा हुआ, it means a negative sentence है, तो auxiliary verb, इसमें starting में लें, तो pass perfect के लिए जो auxiliary आएगी, वो है had, और फिर verb का third form लेंगे, तो वो हो जाएगा punished, had and punished, so had the teacher punished you, and question number eight, my parents had not blank to bombay, options are going, gone, go and goes, अब head not इसमें लगा हुआ है, तो हम verb का third form ही लेंगे, तो third form होता है gone, so my parents had not gone to bombay, then question number nine, my friends blank kite, options are head flown, head flew, head flying and head fly, past perfect भरना है, तो auxiliary लेंगे head और इसके साथ उसका third form लेंगे, so your answer will be head and flown, so my friends had flown kites, then question number 10, I blanked an aeroplane yesterday, auxiliary इसमें लेंगे head और इसके साथ third form, सी, साथ और सीन में से third form होता है सी, so your answer will be head and scene, so I had seen an aeroplane yesterday, so I am sure that you have understood this tense and all these NCQs very well, and now you can easily frame sentences of your own by using this tense, my dear students, now we will meet in the next video with a new type of tense, till then you practice all my videos of tense, so that you can become fluent in English, thank you and keep watching and supporting my channel.